नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। दोस्तों, आप लोगों ने आज इलेवेंथ क्लास का इंग्लिश लैंग्वेज एंड लिटरेचर का Mid Term Exam दिया है। इस वीडियो में आप लोग देखेंगे उस एग्ज़ाम की markingscheme को। आपके क्वेश्चन पेपर में बहुत से क्वेश्चन जो थे एमसीक्यू बेस्ड थे या फिर पैसेज बेस्ड थे, तो उनके डायरेक्ट आंसर आपको यहाँ पर मिल जाएँगे, जिससे कि आप अपने क्वेश्चन पेपर्स के साथ अपने आंसर्स को टैली कर सकते हैं। बेटा, इसी तरह की और वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं, बाकी सब्जेक्ट की markingscheme देखना चाहते हैं, previous year paper, model test paper या फिर CBSE अपडेट्स आपको चाहिए, तो आप ShikshaPravah को सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो शुरू करते हैं बेटा। 80 नंबर का आप लोगों का पेपर आया था। सेक्शन ए रीडिंग था, पैसेज थे। ये क्वेश्चंस के आंसर, फर्स्ट क्वेश्चन के सभी ऑप्शंस यहाँ पर आपको दिए गए हैं। आप चाहें तो वीडियो को चाहे डाउनलोड कर लें या पॉज करके आप अपने क्वेश्चंस के आंसर टैली कर सकते हैं। markingscheme से बेटा हमको ये फ़ायदा होता है कि हमें अपने क्वेश्चंस के आंसर किस तरह से लिखने हैं। एमसीक्यू क्वेश्चंस छोड़ के शॉर्ट क्वेश्चंस हमें किस तरह से लिखने हैं कि हमें कम भी लिखना पड़े और मार्क्स भी हमारे पूरे आ जाएं, तो वो बेनिफिट हमें markingscheme से मिलता है। इसलिए हमें अपने एग्ज़ाम की markingscheme को एक बार टैली ज़रूर करना चाहिए। ये समरी और ये टाइटल, टाइटल आप कुछ इस तरीके से दे सकते थे, इम्पैक्ट ऑफ टेलीविज़न। समरी आपको किस तरह से बनानी थी ये आप लोगों को आपकी स्क्रीन पर दिख रही होगी। आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। एब्रीवेशंस के कीज़ आप लोगों की स्क्रीन पर हैं। सेक्शन बी आपका ग्रामर और राइटिंग स्किल स्टार्ट हो रहा है। Question number 4, question number 5, writing skill. Writing skill में आपको बताया गया है कि एडवर्टाइजमेंट के 3 मार्क्स हैं, जिसमें कि एक नंबर फॉर्मेट का है, एक कंटेंट का है और एक्सप्रेशन का एक मार्क इन्होंने डिसाइड किया है। क्वेश्चन नंबर 7 एडवर्टाइजमेंट 3 नंबर का था ये भी, फॉर परचेज। आप इसके अंदर से कौन-कौन सी चीज़ें मेंशन कर सकते थे, कंपनी का नाम, कलर, मॉडल, है ना, इंश्योरेंस वगैरह, कंडीशन, प्राइस, ये सारी चीज़ें आप उसके अंदर मेंशन कर सकते थे। स्पीच राइटिंग है बेटा, 5 नंबर में आपके लिए स्पीच थी, 1 नंबर का फॉर्मेट, 2 नंबर का कंटेंट और 2 नंबर का एक्सप्रेशन।
Question number nine, writing, speech writing. Section C आप लोगों का लिटरेचर बुक से है क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, चालीस से पचास शब्दों में आपको आंसर देना था। आप इस तरह से बुलेट पॉइंट्स के बेसिस पर भी आंसर दे सकते थे। क्वेश्चन नंबर बारह, आपको विकल्प दिया गया था इस क्वेश्चन में। लॉन्ग क्वेश्चन है आपका, छः नंबर का है। किस तरीके से आप कौन सी चीज़ इसके अंदर आप मेंशन कर सकते थे, आप देख रहे हैं। विकल्प था इस क्वेश्चन में, आपको ऑप्शन दिया गया था। नेक्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन है 120 टू 150 वर्ड्स में। ओके बेटा, तो ये थी आपकी markingscheme. आशा करती हूँ आप लोगों के लिए यूज़फुल रही होगी। वीडियो अगर मेरी आपको अच्छी लगती है तो मेरी वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।